हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost channel में आप सब लोगों का बहुत ही स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक बहुत ही अच्छे टेप के बारे में बात करेंगे जो कि आप अपने घरों में फर्स्ट एड बॉक्स में रख सकते हैं, जो कि Adhesive_Tape के नाम से ये मार्केट में आपको मिल जाता है। ये टेप आपको कई तरह की कंपनियां बनाती हैं और कुछ इस तरह का ये पैकिंग इस टेप का है जो मैं रिव्यू कर रहा हूँ। और देखिए, पो, प्रो, PorousPlast ये टेप है। और प्राइस की बात करें इस टेप की तो देखिए ये दो सौ अस्सी रुपये का पड़ता है, जिसमें इसकी जो साइज होती है दस सेंटीमीटर गुणे फाइव मीटर, यानी कि दस सेंटीमीटर चौड़ाई होती है और लंबाई इस टेप की होती है पाँच मीटर, यानी कि पाँच मीटर लंबा होता है, जो कि एक प्लास्टिक के रोल में लिपटा होता है। और चलिए जान लेते हैं इस टेप के फ़ायदे के बारे में। देखिए, कई बार क्या होता है कि हमारे घरों में छोटे हों या बड़े हों, अचानक किसी चीज़ से कट पीट जाता है, जिसकी वजह से उन्हें काफ़ी खून बाहर निकलता है। उन कंडीशन में हम क्या करते हैं, अगर हमारे पास बैंडेज नहीं होता तो कोई भी हम पुराना गंदा कपड़ा लपेट देते हैं उस जगह पे और सोचते हैं कि खून बंद हो जाएगा। खून तो बंद हो जाता है कुछ देर बाद, लेकिन वो गंदा कपड़ा आपके उस कटे हुए घाव में इन्फेक्शन फैला सकता है, जो कि आगे चलकर एक बड़ा घाव का रूप भी ले सकता है। तो इसलिए आप कटे पीटे घाव पे कोई भी गंदा कपड़ा ना लपेटें। अगर आपके पास बैंडेज है तो बैंडेज लपेट दें क्रीम लगा के, या मैं जो रिव्यू कर रहा हूँ इस टेप का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही अच्छा ये चिपक जाता है और जब एक बार चिपक जाता है तो ये टेप दोबारा निकलता नहीं बिना निकाले। तो चलिए जान लेते हैं इस टेप को किस तरह से, यानी कि कौन सी मेडिसिन लगा के इस टेप का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए, मार्केट में आपको बीटाडीन क्रीम आता है, उस क्रीम को आपको अपने घर में रखना है, साथ में इस Adhesive_Tape को भी रखना है और कुछ बैंडेज और कॉटन भी आपको रखना है। तो आपका जो मतलब जिस जगह आपका कट गया है या जहाँ पे घाव लगा है, जहाँ से ब्लड निकल रहा है, उसे अच्छी तरह से सेवलॉन वगैरह से साफ़ कर लें या डिटॉल से साफ़ कर लें। उसके बाद आप क्या करें, क्रीम लगा लें और क्रीम लगाने के बाद आपको बैंडेज के छोटे-छोटे मतलब कि गाज पीस बनाना होता है, यानी कि कई बार फोल्ड करने के बाद उसे मोड़ लें और उसके बाद कटे हुए घाव पे जहाँ क्रीम आप लगाए हैं वहाँ पे बैंडेज को रख देना है, यानी कि गाज पीस को रख देना है। उसके बाद आप इस टेप का इस्तेमाल कर सकते हैं। और देखिए, स्किन पे चिपकाने से पहले आपको एक चीज़ का ख्याल रखना होता है कि आपकी जो स्किन जहाँ पे चोट लगी है, जहाँ पे कट गया है, वो स्किन गीली ना हो पसीना की वजह से या फिर पानी की वजह से, नहीं तो ये टेप चिपकने के बाद फिर उखड़ जाएगा और कोई फ़ायदा नहीं होगा। यानी कि जिस जगह आप इस टेप को चिपकाते हैं वो स्किन सूखी होनी चाहिए, यानी कि ड्राई होनी चाहिए। तब सूखी स्किन पर अगर आप इस टेप को चिपकाते हैं तो जल्दी नहीं निकलता और लंबे टाइम तक चिपका रहता है। तो चलिए दिखला देते हैं कि इसमें रखा हुआ रोल आपको किस तरह से देखने को मिलता है। तो देखिए, इसमें का जो रखा हुआ टेप आपको इस तरह के प्लास्टिक के पैक में मिलता है और इस तरह की प्लास्टिक की जो रोल होती है उसी पे टेप लगा होता है। और देखिए, जो Adhesive_Tape है इसे कपड़े के टेप से, टेप के नाम से भी हम जानते हैं। और टेप आपको दो तरह का मिलता है, कपड़े का टेप मिलता है और एक पेपर टेप मिलता है। दोनों आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा टिकाऊ ये कपड़े वाला ही टेप होता है, क्योंकि ये पानी उनी में भीगने के बाद भी पिघलता नहीं, यानी कि गलता नहीं। वहीं कागज़ का टेप लगाते हैं, वाटरप्रूफ तो आता है लेकिन वो लंबे टाइम तक नहीं चलता, कुछ देर बाद गलने के बाद आपकी स्किन से वो निकल जाता है। तो देखिए, अभी फ़िलहाल मैंने कुछ पेशेंट को इस पेशेंट पे इस टेप का इस्तेमाल किया है बैंडेज करने के लिए। फ़िलहाल थोड़ा सा टेप मेरे पास बचा है और पूरा इस पे रोल्ड होता है टेप, जो कि पाँच मीटर का टेप होता है। और इसे आप अपने फर्स्ट एड बॉक्स में भी रख सकते हैं, क्योंकि इमरजेंसी पड़ने पे आप कभी भी अपने घर पे ही बैंडेज कर सकते हैं। और इस टेप के चिपकाने के बाद आपका घाव बिल्कुल सेफ रहता है और कुछ दिन में आपका घाव ठीक हो जाता है। उसके बाद इस टेप को आप निकाल सकते हैं। तो ये था Adhesive_Tape के बारे में सब कुछ। अगर आपके मन में कोई भी डाउट डाउट उस टेप को लेकर तो प्लीज़ कमेंट कर सकते हैं हमारे कमेंट बॉक्स में आके।